देख सकते हैं कि मैं अभी कंटिन्यू तीन मैसेज भेजता हूँ, हाय हे ही, देख रहे हो तीन मैसेज मैंने लगातार भेजा। अब इन तीनों मैसेजेस को मैं एक साथ ही डिलीट फॉर एवरीवन कर देता हूँ। ये देखिए डिलीट फॉर एवरीवन कर दिया, लेकिन ये तीनों मैसेजेस यहाँ पे अवेलेबल है। देख रहे हैं ना, आप चैट कर रहे थे इसी कॉन्टैक्ट से ना, लेकिन यहाँ पे बबल चैट हमने इनेबल कर दिया है। उसके बाद कोई अगर हमें मैसेजेस करता है और उस मैसेजेस को डिलीट फॉर एवरीवन कर देता है तो भी हम उस मैसेजेस को वापस पढ़ सकते हैं। देख रहे हैं ना, चारों भेजा, चारों डिलीट फॉर एवरीवन, लेकिन यहाँ पे है ही। लेकिन यही चीज़ अगर आप व्हाट्सएप खोल के देखोगे तो आपका वो चीज़ डिलीट हो चुका होगा। ये देखिए, देख रहे हैं ना। तो आज जो मैं आपको तरीका और ऐप बता रहा हूं एकदम से फाड़ू है, एकदम कमाल का है। इस एप्लीकेशन को बस आपके फ़ोन के अंदर ऑन कर देना है और आपके व्हाट्सएप के लिए बबल चैट इनेबल हो जाएगा। फिर कोई कितना ही मैसेजेस को डिलीट फॉर एवरीवन करे, आप उसे आराम से पढ़ सकते हो। देखो हाई मैसेज आया, हमने पढ़ लिया, यहाँ से डिलीट फॉर एवरीवन कर दो, कोई फर्क नहीं पड़ता है, वो मैसेज सेव का सेव ही रहेगा। देख लो। तो ये चीज़ आपके फ़ोन में कैसे लागू होगा, इसके लिए आपको एक एप्लीकेशन प्ले स्टोर से डाउनलोड करना होगा। उस ऐप का नाम है वाप्रो और इसे आप गूगल प्ले स्टोर से भी डाउनलोड कर सकते हो या फिर इसका लिंक मैंने नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हूं, वहां से भी डाउनलोड कर सकते हो। इस एप्लीकेशन को ओपन करना है। ओपन करने के बाद यहाँ पे पहले मैं तो इसको क्लोज कर देता हूँ और यहाँ पे बबल चैट का ऑप्शन है, इसके ऊपर क्लिक करना है और यहाँ पे देखो मेरा डिसेबल है, यहाँ पे आपको इनेबल रहेगा तो इसको इस पे एक बार क्लिक कर देना है, फिर ये इनेबल हो जाएगा। तो यहाँ पे डिसेबल आ जाएगा। तो ये आपके फ़ोन के अंदर काम करने लगा। जैसे ही कोई आपको मैसेज करेगा यहाँ पे आपको बबल चैट आ जाएगा। देखो आ गया और यहीं से आप इस मैसेज को पढ़ो या फिर इससे बातें भी करो। एक और फ़ायदा बताऊं इसका, अगर इस एप्लीकेशन का इस्तेमाल करके बबल चैट से आप किसी को मैसेज करोगे तो आपका टाइपिंग भी उसको नहीं दिखेगा। देख रहे हो ना, देखो लाइव देख लो कि यहाँ पे मैं टाइप कर रहा हूँ, ना इसको टाइपिंग दिख रहा है, ना ही मेरा ऑनलाइन दिख रहा है और कुछ नहीं दिख रहा है, ना ही लास्ट सीन अपडेट हो रहा है, कुछ नहीं। तो आप ये भी कर सकते हो इस बबल चैट फॉर व्हाट्सअप से। बाकी अगर आपको ये वीडियो पसंद आई होगी तो जरूर से इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। लेकिन आपके मन में सवाल होगा कि यार ये सभी मैसेजेस को सेव कर रहा है तो कहीं ये हमारे व्हाट्सएप के मैसेजेस को पढ़ेगा तो नहीं?
नहीं दोस्तों, ये आपके मैसेजेस को नहीं पढ़ता है, ये आपके नोटिफिकेशन को सेव करके यहाँ पे दिखाता है व्हाट्सएप चैट के जैसा ही। तो अब आपके मन में ये भी सवाल होगा कि क्या ये हमारे फ़ोन के सभी नोटिफिकेशन को पढ़ता है? नहीं, इसे सिर्फ व्हाट्सएप का ही परमिशन दिया गया है, तो ये व्हाट्सएप का ही नोटिफिकेशन पढ़ता है। बाकी आपको ये वीडियो कैसा लगा नीचे कमेंट करके बताइएगा, और हम मिलते हैं फिर आपसे अगले वीडियो में। तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखिएगा। Take care till then and goodbye.